नमस्कार, मैं डॉक्टर अजीत भारती आज फिर आपके लिए एमपी बोर्ड कक्षा ग्यारहवीं हिंदी विषय के अंतर्गत हम रामनरेश त्रिपाठी का परिचय लेकर आए हैं। ठीक, तो ये रामनरेश का त्रिपाठी का परिचय बहुत ही सरल भाषा में लिखा गया है, जिसे आप आसानी से क्या कर सकते हैं, याद कर सकते हैं और समझ सकते हैं। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, जब भी अगर रामनरेश त्रिपाठी का परिचय तो लिखेंगे कॉपी में उत्तर, ठीक है। उत्तर के बाद फिर हम, और ये किससे लिखेंगे, काले पेन से, और काले पेन से ही लिख देना रामनरेश त्रिपाठी का परिचय। इतना लिखने के बाद हम फिर लिख देंगे काले पेन से ही दो रचनाएं, जो भी आपकी इनकी दो रचनाएं याद हों वो लिख दीजिएगा, ये ज़रूरी नहीं जो मैंने लिखी वही लिखो। तो दो रचनाएं हमने लिख दी, मिलन और पथिक। इतना लिखने के बाद हम लिख देंगे भाव पक्ष, ये भी हेडिंग काले पेन से लिखेंगे, उसके बाद लिखना शुरू करेंगे। त्रिपाठी जी अपने समय के श्रेष्ठ कवियों में से एक हैं। आपकी कविताओं में देश प्रेम और निजी प्रेम दोनों मौजूद हैं, लेकिन देश प्रेम को विशेष स्थान दिया है। वे रचनात्मक विचारधारा के पोषक थे। ये हो गया तुम्हारा भाव पक्ष। अब आते हैं हम कला पक्ष पर। तो कला पक्ष हम काले पेन से लिख देंगे और फिर उसके बाद नीले पेन से उत्तर लिखेंगे। राम नरेश त्रिपाठी शुद्ध खड़ी बोली भाषा के कवि माने जाते हैं। उनकी रचनाओं में संस्कृत भाषा का भी प्रयोग दिखाई देता है। आपने माधुर्य शैली का प्रयोग किया है। माधुर्य यानी मधुर, जिसमें श्रृंगार रस हो, समझ लो वहाँ माधुर्य ही रहता है। उपदेशात्मक वर्णनात्मक शैली आपकी विशेषता है। अलंकार और प्रतीकों का स्वाभाविक प्रयोग मिलता है। प्रतीक कहलाता है जब हम किसी बात को सीधे सीधे ना करके कहकर परोक्ष रूप से कहें, सांकेतिक रूप में। अब उसके बाद आता है हमारा साहित्य में स्थान। तो काले पेन से लिख दें साहित्य में स्थान, फिर उत्तर लिखना शुरू करेंगे। त्रिपाठी जी देश दर्शन और लगातार अध्ययन करते रहते थे। उन्होंने देश प्रेम, संस्कृति, भारतीय ग्रामीण जीवन के दुर्लभ साहित्य उपलब्ध करवाए हैं। उनकी साहित्य, उनका साहित्य में विशेष स्थान है। ऐसे असाधारण कवि को चिरकाल तक याद किया जाएगा। तो ये हो गया आपका रामनरेश त्रिपाठी का परिचय। अगर आपको इस परिचय से संबंधित किसी प्रकार का कोई डाउट हो, समझ में ना आया हो, और भी हिंदी से संबंधित कोई भी सामग्री आपको चाहिए जो बहुत महत्वपूर्ण लग रही हो और कहीं मिल ना रही हो, तो हमें कमेंट करके अवश्य बताइएगा। मैं सरल भाषा में आपके लिए उपलब्ध कराने का प्रयास करूंगा। तो फिर आज के लिए इतना ही। अब हम फिर मिलेंगे किसी नए विषय के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।